नमस्कार दोस्तों, GS recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम प्राचीन भारत के प्रमुख साहित्य एवं साहित्यकार के बारे में डिस्कस करेंगे। यह जो वीडियो है यह इसका भाग चार होगा। भाग एक, भाग दो, भाग तीन अपलोड किए जा चुके हैं, आप उनको भी जाके देख सकते हैं। तो पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न क्या बोल रहा है? पहला प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वह मनुस्मृति के भाष्यकार नहीं है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? जो असहाय है वह मनुस्मृति के भाष्यकार में शामिल नहीं है। Option number D is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि मनुस्मृति को शुंग वंश का कौन सा शुंग काल का शुंग काल का मानक ग्रंथ माना जाता है। और जो मनुस्मृति के प्रमुख टीकाकार जो हैं उनका नाम क्या है? एक का नाम है भारुचि, दूसरे का नाम है मेधातिथि, तीसरे का नाम है गोविंद राज और चौथे का नाम देखेंगे तो कुल्लूक भट्ट है। क्या नाम है? आप नाम नोट कर सकते हैं, कुल्लूक भट्ट है। ठीक है। और स्मृतियों में मनुस्मृति जो है वह सबसे प्राचीन और प्रमाणिक मानी जाती है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बड़ा सा है, ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ दे रखा है ग्रंथ और दूसरी तरफ दे रखा है वर्णित विषय। ठीक है। और इसमें नीचे जो है, नीचे इसमें पूछ रहा है कि सही सही जो है बताइए कि कौन सा इसमें सही सुमेलित है कि नहीं है। ठीक है। पहला बोल रहा है कि मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम जो है वह चौथी पाँचवीं सती से ईस्वी की सामाजिक दशा के बारे में बताया गया है, तो हाँ ये बात बिल्कुल सही है। तो दूसरा जो है मुद्रा राक्षस जो है वो पाँचवीं छठी शताब्दी ईस्वी की सामाजिक दशा को बताता है, तो ये जो है यह गलत है। तीसरा जो है तिलक मंजरी जो है वो पूर्व मध्यकाल में व्यापार और वाणिज्य के बारे में बताता है, तो यह भी जो है ये गलत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? केवल एक जो है वह सही जवाब हो जाएगा। Option number B is the right answer, केवल एक सही। इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि मृच्छकटिकम ग्रंथ में चौथी पांचवी सती ईस्वी की सामाजिक दशा का वर्णन किया गया है। यह एक जो है, यह एक संस्कृत नाट्य है। कौन सा है? संस्कृत नाटक साहित्य है। इसकी जो रचना है, इसकी रचना जो है वह शूद्रक ने की थी। और एक और संस्कृत नाट्य है जिसका नाम है मुद्रा राक्षस, दूसरे नंबर पे जो दे रखा है, कौन सा? जो दूसरे नंबर पे दे रखा है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस भी एक संस्कृत नाट्य है जिसके जो रचनाकार हैं, इनके रचनाकार का नाम है विशाख दत्त। इसकी जो रचना हुई थी वह चौथी सदी में हुई थी। और जो लास्ट है तिलक मंजरी, तिलक मंजरी जो है यह धनपाल के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? धनपाल के द्वारा रचित एक ग्रंथ है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा option number B is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि कल्हड़ की राज तरंगणी की तरह एक इतिहास की पुस्तक गौड वाहो जो है वह लिखी गई थी किसके द्वारा? वह लिखी गई थी वाकपति के द्वारा। Option number A is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए कि गौड वाहो जो है वह आठवीं सदी के प्राक्तक कवि व रचनाकार वाकपति की प्रसिद्ध रचना है। यह एक ऐतिहासिक काव्य है जिसमें कन्नौज के राजा यशोवर्मन का चरित्र अंकित किया गया है। और जो वाकपति जो है वह यशो यशोवर्मन के एक तरीके से हम दरबारी कवि, इनके राजकवि कह सकते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि प्रबंध चिंतामणि का लेखक जो है वह कौन है? प्रबंध चिंतामणि के जो लेखक हैं इनका क्या नाम है? इनका नाम है मे Merutung. Option number D is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि प्रबंध चिंतामणि के जो लेखक हैं उनका नाम है मेरुतुंग। कौन, क्या नाम है? मेरुतुंग। यह जो पुस्तक है यह चौदहवीं शताब्दी के राजनीतिक व सांस्कृतिक जीवन पर प्रकाश डालती है। इसकी जो रचना है वह 1305 ईस्वी में की गई थी। यह जो ग्रंथ है यह जैन साहित्य का महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। यह जो ग्रंथ है यह ग्रंथ पाँच खंडों में विभाजित है तथा विभिन्न समकालीन शासकों के बारे में हमें जानकारी भी देता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि एक तरफ व्यक्ति दे रखा है, दूसरी तरफ उनकी, उनके द्वारा लिखी गई लेखन कृतियों के बारे में बताया गया है। जो एक तरफ व्यक्ति दे रखा है, दूसरी तरफ लेखन कृति दे रखा है। जो अश्वघोष है वह उनके द्वारा लिखित क्या है? उनके द्वारा लिखा गया है बुद्ध चरित्र। और जो नागार्जुन है उनके द्वारा लिखा गया है माध्यमिक सूत्र। जो पतंजलि है इनके द्वारा लिखा गया है योग सूत्र। और जो रामानुज है इनके द्वारा लिखा गया है वेदांत संग्रह। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number B is the right answer. क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा option number B is the right answer. Okay, option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से मध्यकालीन भारत के प्रसिद्ध जो है वह विधिवेत्ता थे? प्रसिद्ध विधिवेत्ता कौन थे? तो क्या विज्ञानेश्वर थे? हाँ ये थे। ठीक है। जो हिमाद्री थे वो थे क्या? हाँ वो भी थे। जीमूत वाहन भी थे। क्या राजशेखर थे? राजशेखर नहीं थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि विज्ञानेश्वर जो है वह मिताक्षरा टीका इन्होंने लिखा था। किसने? विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा, मिताक्षरा टीका जो है यह इनके द्वारा लिखा गया है। और बादामी की चालुक्य जो है विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में निवास करता था। और जो हिमाद्री था, कौन? ये दूसरे नंबर पे जो दे रखा है हिमाद्री। हिमाद्री गुजरात के चालुक्य वंश के दरबार में रहते थे। तथा जो जीमूत वाहन है या दाएँ भाग टीका, तीनों मध्यकालीन भारत के प्रसिद्ध विधिवेत्ता थे। जबकि जो राजशेखर थे या कलचुरी वंश के युवराज प्रथम एवं गुर्जर प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के दरबार से संबंधित हैं। इन्होंने काव्य मीमांसा, राजशेखर ने इन्होंने काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ की रचना की है। और जो जीमूत, जीमूत वाहन है अपनी टीका जिसका नाम है दाएँ भाग में हिंदू विरासत एवं उत्तराधिकार, मतलब पुत्र का पिता की संपत्ति में जन्मा अधिकार संबंधी विधियों के लिए यह जाने जाते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन धर्मशास्त्र लेखक पैतृक संपत्ति में पुत्र का जन्मना अधिकार मानते हैं? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number D is the right answer. Vijnaneshwar is the right answer. Option number D is the right answer. ठीक है, तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, एक तरफ सूची वन दे रखा है, दूसरी तरफ सूची टू दे रखा है, एक तरफ व्यक्ति दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनके कार्य दे रखे हैं। तो मिलान करते हैं। जो उद्दंड है, उद्दंड से रिलेटेड कार्य क्या है? यह है मल्लिका मारुत। और जो सायण है इनसे रिलेटेड क्या है? सुधा निधि से रिलेटेड है, ठीक है। और जो यादव प्रकाश है वह किससे रिलेटेड है? वह वैजयंती से रिलेटेड है। और जो भवभूति है वो मालती माधव से रिलेटेड है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number A is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि महाभारत की विषय वस्तु पर विभिन्न भाषाओं के कृतिकारों और उनकी कृतियों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? कौन सा एक सही सुमेलित है? इसका सही जवाब हो जाएगा पम्मा जो है वो कन्नड़ से रिलेटेड है। Option number D is the right answer. ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि अपभ्रंश शब्द का प्रयोग मध्यकालीन संस्कृत ग्रंथों में होता था, तो यह किसके लिए होता था? यह होता था कुछ आधुनिक भारतीय भाषाओं के आरंभिक रूपों को इंगित करने के लिए होता था। Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य क्या है कि सर्वप्रथम पतंजलि ने शब्द संस्कार से ही हीन शब्दों के लिए अपभ्रंश का प्रयोग किया था और छठवीं से लेके बारहवीं शताब्दी तक देसी भाषाओं को अपभ्रंश कहा जाता था। और मध्यकालीन संस्कृत ग्रंथों में कुछ आधुनिक भारतीय भाषाओं के प्रारंभिक रूप को इंगित करने के लिए अपभ्रंश शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि महाकाव्य और पौराणिक मूल पाठों के निबंधों अथवा सार संग्रहों के संकलन के लिए बारहवीं सदी के संस्कृत का कौन सा विद्वान जो है वह सर्वप्रथम जिम्मेवार था? ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number C is the right answer, Lakshmidhar is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि लक्ष्मीधर जो है वह बारहवीं सदी के संस्कृत विद्वान थे। कौन थे? संस्कृत विद्वान थे। यह जो है यह गहड़वाल वंश के शासक गोविंद चंद्र, जो कि ग्यारह सौ, ग्यारह सौ चौदह से लेके ग्यारह सौ पचपन ईस्वी के बीच में थे, का शांति एवं युद्ध मंत्री भी थे ये। इसने महाकाव्य और पौराणिक मूल पाठों के निबंधों अथवा सार संग्रहों का संकलन किया है। इसने कृत्य कल्पतरु नामक ग्रंथ की रचना की, जिससे तत्कालीन राजनीति, समाज एवं संस्कृति की जानकारी जो है वह हमें मिलती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number C is the right answer, Lakshmidhar. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन धर्मशास्त्र, धर्मशास्त्रकार गहड़वाल राजा गोविंद चंद्र का मंत्री था? तो इसका सही जवाब क्या है? उसका सही जवाब है option number C is the right answer, Lakshmidhar. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि राजपूत काल में निम्नलिखित में से कौन मंत्री एक वृहदाकार धर्मशास्त्र ग्रंथ के लेखक के रूप में विख्यात है? तो वह कौन है? वह है Lakshmidhar. Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? एक तरफ सूची एक, दूसरी तरफ सूची दो, एक तरफ लेखक, दूसरी तरफ कृति। जो सोमदेव है, सोमदेव से रिलेटेड कौन सी कृति है? ये कृति है कथा सरित सागर। कालिदास से रिलेटेड क्या है? मालविकाग्निमित्रम। भास से रिलेटेड क्या है? स्वप्नवासवदत्ता। और बिल्लड़ के द्वारा क्या लिखा गया है? यह है चौर पंचशिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number A is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐतिहासिक जीवनी साहित्य नहीं है? कौन सा साहित्य नहीं है? दीपन साहित्य नहीं है। बाकी बाकी जो हर्षचरित है ये भी साहित्य है, विक्र, विक्रमांक देवचरित ये भी साहित्य है, पृथ्वीराज रासो ये भी साहित्य है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number A is the right answer. केवल एक साहित्य नहीं है, बाकी सब साहित्य हैं। इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि हर्षचरित जो है, यह जो हर्षचरित है या बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षवर्धन की जीवनी है, और जो विक्रमान देव चरित है या विल्हड़ द्वारा रचित कल्याणी के चालुक्य शासक विक्रमादित्य षष्ठ की, मतलब विक्रमादित्य छठवें नंबर पे जो थे षष्ठ की, तथा पृथ्वीराज विजय जो, जो जयानक द्वारा रचित पृथ्वीराज तृतीय की, पृथ्वीराज तृतीय की जीवनी साहित्य है। जबकि जो दीपवंश है, कौन सा जो दीपवंश है, ये पहला वाला जो दीपवंश है या सिंघल द्वीप मतलब श्रीलंका के प्राचीन इतिहास का संग्रह है, ठीक है। और मूलतः यह एक अनुश्रुति है और माना जाता है कि दीपवंश एवं महावंश अनुश्रुतियों के अनुसार अशोक को उसके शा, शासन के चौथे वर्ष निग्रोध नामक सात वर्षीय बौद्ध भिक्षु ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है, वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि परमारों से जुड़े वैदिक साहित्य का प्रसिद्ध टीकाकार कौन था? जो प्रसिद्ध टीकाकार था वो कौन था? वह था Uvata. Option number D is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि गो गीत गोविंद के रचयिता जो हैं, जिनका नाम है जयदेव, जयदेव का संरक्षक निम्नलिखित में से कौन सा शासक था? कौन सा शासक था? इस प्रश्न का सही जवाब है option number A is the right answer, Lakshman Sen. ठीक है, और लक्ष्मण सेन की राज्यसभा में अनेक लब्ध प्रतिष्ठित विद्वान तथा लेखक निवास करते थे। इसमें गीत गोविंद के लेखक जयदेव, पवनदूत के लेखक धोई, ब्राह्मण संवत के रचयिता हलायुध आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय माने जाते हैं। हलायुध जो थे उसका प्रधान न्यायाधीश तथा मुख्यमंत्री भी था और लक्ष्मण सेन ने एक नया संवत भी प्रारंभ किया था। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत के यशस्वी विधिवेत्ता थे? तो यशस्वी विधिवेत्ता कौन थे? इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा option number A is the right answer. Vijnaneshwar जो थे, विज्ञानेश्वर द्वारा रचित एक ग्रंथ है जिसका नाम है मिताक्षरा। जिसका नाम क्या है? मिताक्षरा। मिताक्षरा जो है यह, यह जो है या याज्ञवल्क्य वल्य स्मृति पर एक टीका है। इसे कानून की पुस्तक भी माना जाता है हिंदू विधि से। और याज्ञवल्क्य स्मृति का एक अन्य टीकाकार जो है उनका नाम है अपमार्क। उनका नाम क्या है? उनका नाम है अपमार्क थे, जो कि शिलाहार के राजा थे। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित मध्यकालीन विद्वानों लेखकों में कौन जैन धर्म का अनुयायी था? जैन धर्म का अनुयायी कौन था? इसका सही जवाब होगा option number B is the right answer, Hemant Suri था। ठीक है, इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि हेमचंद्र सूरी एक महान जैन धर्म का विद्वान था जो, जो कि जय सिंह सिद्धराज के दरबार में रहता था। किसके दरबार में? जय सिंह, जय सिंह सिद्धराज के दरबार में रहता था। उसी के प्रभाव के कारण जय सिंह सिद्धराज ने आबू पर्वत पर एक मंडप भी बनवाया था, एक मंडप भी बनवाया था जिस, जिसमें जैन तीर्थांकरों की मूर्तियां स्थापित करवाई, जो बाद में एक जैन तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ। और मालाधार बसु जो है वह बंगाली भाषा के विद्वान हैं, जो ये पहले नंबर पे दिया है। मालाधार जो बासु हैं यह जो है यह बंगाली भाषा के विद्वान हैं, जिन्होंने बंगाली भाषा में रामायण का सृजन किया है, बंगाली भाषा में रामायण का सृजन किया है। तथा सायण जो है ये लास्ट है, सायण जो है वह वैदिक ग्रंथों के टीकाकार हैं, जो विजयनगर साम्राज्य से संबंधित संबंध रखते हैं। और जो पार्थ सारथी हैं यह आधुनिक काल के इतिहासकार माने जाते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है, वह है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि राजनीति रत्नाकर का लेखक कौन है? राजनीति रत्नाकर के जो लेखक हैं इनके लेखक का नाम है Chand Chandeshwar. Option number A is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राजा ने मा, मानसोल्लास शीर्षक ग्रंथ की रचना की थी? तो किसने इसकी रचना की थी? इसकी रचना की थी सोमेश्वर तृतीय ने। Option number D is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि चालुक्य शासक जो सोमेश्वर तृतीय थे इन्होंने कई संस्कृत ग्रंथों की रचना की है, जिसमें वास्तुशास्त्र पर लिखा गया मानसोल्लास नामक ग्रंथ प्रमुख माना जाता है। इसने भूलोकमल तथा त्रिभु त्रिभुवनमल उपाधियां जो हैं या धारण भी की थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन तमिल रामायणम या रामावतारम का लेखक था? कौन था इस कौन था इसका लेखक? इसके लेखक का नाम है Kamban. Option number A is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि इसमें बोल रहा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the right answer. The natural history के लेखक जो है वो टेलोमी नहीं है। ठीक है, और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से किसने काल्पनिक वैज्ञानिक उपकरणों पर पुस्तक लिखी है? तो इसका सही जवाब होगा Bhoj. Option number A is the right answer. तो और इसकी अगर पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।